यादेवी शर्ब भूतेशु सक्ति रूपे नसंसिता नमस्तस्याई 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 नमो नमा दुर्गाशप्त सती चौथा ध्याए सिध्धी की च्छा रखने वाले पुरुस जिनकी शेबा करते हैं तथा देपता जिन्हें सबोर से खेरे रहते हैं उन जया नाम बाली दुर्गादेवी का ध्यान करें उनके स्रियंगो की आभा काले मेक के समान स्याम है वे अपने कटाक्षों से सत्रू समू को भैप्रदान करती है उनके मस्तक पर आवध्य चंद्रमा की रेखा सोभा पाती है वे हाथों में संग, चक्र, किर्पान और तिर्शूल धारन करती है उनके तीन नियत्र हैं वे सिं के कंध्ये पर चड़ी हुई है और अपने तेज से तीनों लोकों को परिपूर्ण कर रही है दिसी कहते हैं कि अत्यन्त प्राकर्मी दुरात्मा महिसासुर्ट अथा उसकी द्यत्त से नाके देवी के हाथ से मारे जाने पर इंदरादी देव्ता प्रणाम के लिए गरदन तथ संपुर्ण देवताओं की शक्ति का शमुदाई ही जिन का शरूप है तथा जिन देवी ने अपने सक्ति से संपुर्ण जगत को रखा है समस्त देवताओं और महर्शियों की पूजनिया उन जगदंबा को हम भक्ति-पुर्वक नमस्कार करते हैं वे हम लोगों का कल्यान करे जिनके अनुपम प्रवाब और बलका बर्नन करने में भगवान सेशनाग ब्रह्मा जी तथा महातिव जी भी समर्थ नहीं हैं वे भगवती चंडी का संपुर्ण जगत का पालं एबम असुभय का नास करने का विचार करें जो पुन्यातमाओं के घरों में स्वेंगी का रुप से निवास करते हैं उन भगवती दुर्गा को हम नमस्कार करते हैं यह देवी आप संपुर्ण विश्व का पालन कीजिए देवी आपके इस अचिंते रूप का अशुरों का नास करने बाली भारी प्राकर्म तथा समस्देवता और दैतों के समझ युद्ध में प्रकत किये हुए आपके अद्भुत चरित्रों को हम किस प्रकार बर्नन करें आप संपुर्ण जगत की उत्पत्ती में कारण है आप में शत्तोगुन रजोगुन और कमोगुन एत्तीनोगुन मौजूद है तो भी दोसों के साथ आपका संसर्ग नहीं जान पड़ता संपुर्ण यग्गों में जिसके उचारन से सब देवता त्रिप्ति लाव करते हैं वह स्वाहा आप ही है इसके अत्रिक आप पित्रों की भी त्रिप्ति का कारण है याते अब सब लोग आपको स्वधा भी कहते हैं देवी जो मौक्ष की प्राप्ती का साधान है अचिंत म भगवती परादेवी आप ही हैं आप सब रूपा है अत्यंत निर्मल रिगवेद यजुर्वेत दाउदगीत के मनोहर पदों के पाट से युक्त सामबेद का भी आधार ही है आप ही है आप देवी त्रही तीनों बेद और भगवती च्वह एस्वर्य से उत्त हैं इस विश पार उतारने वाले नौकारूप दुर्गा देवी आप ही कहीं भी आस आपकी कहीं भी आसकती नहीं है कैटब के सत्रु भगवान विश्नु के बच्छस्थल में एकमात निवास करने वाली भगवती लक्ष्मी पता भगवान चंद सेखर द्वारा सम्मानित गौरी देवी भी आप ही है आपका मुखमंद मुश्कान से सुषोभित निर्मल पूर्ण चंद्रमा के विम्वकान करने वाला और उत्तम सुवर्ण की मनोहर कांती से कम निये हैं तो भी उसे देखकर मैशासुर को करोद हुआ और सहसा उसने उस पर प्रहार कर दिया यह वर यह की बात है क्योंकि क्रोध में भरे हुए है मुराज को देखकर भला कौन जीवित्रा सकता है दिविया प्रशनों परमात्म स्वरूपा आपके प्रसन होने पर जगतकाल अभ्यूदय होता है क्रोध में भर जाने पर आप ततकाल ही कितने कुलों का सरवनास कर डालती है बात अभी अनुभव में आई है क्योंकि महिसा सुखी है विशाल से न चनवर में आपके कूप से नस्ट हो गई है सदा अभिध्य परदान करने वाली आप जिन पर प्रसंद रहती है वही देश में सम्मानित है उन्हीं को धाना और रेस की प्राप्ती होती है उन्हीं का धर्म कभी सिथिल नहीं होता तथा वेही अपने हिरिस्ट पुषिस्त्री पूत्र और भितों के साथ धन्य माने जात तहां इसलिए आप तिनों लोकों में निश्य ही मनुवान्शित फल देने वाली है मादुर्गे आप अस्मरन करने पर सब प्राणियों का भैहर लेती है और स्वस्त पुर्सोद्वारा चिंतन करने पर उन्हें परमकल्यान में बुद्धी पतान करती है दुख दरेद्रता और भैहरने वाली देवी आपके शिवा दूसरी कौन है जिसका चित सबका उपकार करने के लिए सदा ही दयादर रहता हो देवी इन रक्षासों के मारने से संसार को सुख मिले तधा यह रक्षा चीर काल तक नरक में रहने के लिए पले ही पाप करते रहे हो इसमैं संग्रा पातमात्र से भस्म क्यों नहीं कर देती इसमें एक रहस है एस सट्रों से पवित्र होकर उत्तम लोकों में जाए इस प्रकार उनके परतिवियापका विचार अत्यन्त उत्तम रहता है खरक के तेज पुंच की भेंकर दिप्ती से तथा आपके तुरसूल के अगरभाव की घनिभूत प्रभा से चोधिया कर जो असुरों की आखे नहीं फूट गई उसमें कारण नहीं था क्यों यह मनोहर रस्मियों से उक्तर चंदमा के शमान आनंद प्रदान करने बाले आपके सुन्दर मुका का दर्शन करते थे देवी आपका सील दुराचारियों के बुरे बरताब को दूर करने वाला है साथ ही यह रूप ऐसा है जो कभी चिंतन में नहीं आ सकता और जिसकी कभी दूसरों से तुलना भी नहीं हो सकती तता आपका बल और प्राकर्म तो उन दैत्तो नहीं हो सकती है तता सत्रों को भाय देने वाला है मत्यंत मनोहर ऐसारूप भी आपके सिवा और कहां है और युद्य में निष्ठुड़ता यह दोनों बाते तीनों लोग के भीतर के वल आप ही में देखी गई है माते आपने सत्रों का नास करके इस समझत लोग की रक्षा क ही है उन सत्रों को भी दुबिमी में मारकर स्वर्ग लोक में पहुंचाया है था उन्मत देत्तों से प्राप्त होने वाले हम लोगों के भाय को भी दूर कर दिया है आपको हमारा नमस्कार है देवी आप सूल से हमारी रक्षा करे आप खड़क से भी हमारी रक्षा करे तता में भी हमारी रख्षा करें तीनों लोगों में आपके जो परम सुंदर मत्यंत भैंकर रूप विचारते रहते हैं उनके द्वारा भी आप हमारी तथा इस बोलोग की रख्षा करें आपके करपल लोगों में सोभा पाने वाला खडग शूल और गदा आदि जो जो अस्त्रों सब के द्वारा आप सब और से हम लोगों की रख्षा करें इस प्रकार जब देवताओं ने जगनमाता दुर्गा की अस्तुति किया और नंदन मन के दिव पुरसो एवं गंद चंदन आदी के द्वारा उनका पूजन किया फिर सब ने मिलकर जब भक्ति पुरबक दिव सबिक्षापूर्ण कर दिए अब कुछ भी बांकी नहीं है क्योंकि हमारा आया सत्रू महिशासुर मारा गया है महसुरी इतने पर भी दियाप हमें और बर देना चाहती है तो हम जब जब आपका आसमन करें तब तब आपका दरसन देकर हम लोगों के महान संकर दूर कर दिय रिशी कहते हैं कि राजन देवताओं ने जब अपने तथा जगत के कल्यान के लिए भद्रकाली देवी को इस प्रकार प्रसन किया तब यह तथा आस्तू कहकर वहीं अंतर ध्यान हो गई भूपाल इस प्रकार पूर्वकाल में तीनों लोगों का हिच्चाने वाली देवी जिस प्रकार देवताओं के सरीर से प्रकट हुई थी वह सब कथा में ने सुनाई अपना देवताओं का उपकार करने बाले वे देवी दुष्ट देत्व तथा सुम्ब निसुम्ब का बद करने हैं अब हम सब लोगों की रक्षा करने के लिए गवरी देव के सरीर से जिस प्रकथ हुई थी वह सब्सक्रति मेरे मुझे सुनो मैं उसका तुमसे थावत बरणन करता हूं इति श्री मारकंडे पुराने के मनमंत्रे देवी महात्मे सक्रादी अस्तुति नाम चतर र्थो अध्याय इस मारकंडे पुरानमे शावर्निक मनमंतर की कथाय के अंतरगत देव झाल झाल